Hey Learners! This is Gauravash Sharma and you are watching our YouTube channel Micro Glasses MGC आज जो हम रोब बात करने वाले हैं इसमें वो Class 11th और NEET के एस्पेरिंट्स के लिए बात करने वाले हैं आपके 1st Chapter Class 11th के पायरोवी से इसका नाम है Diversity in the Living World तो Living World क्या है बच्छो Living World क्या है जहां Living Beings है और उनके कुछ Characteristic Feature है जो सिर्फ उनी के अंदर हमें देखने को मिलते हैं या कई Characteristic Features ऐसे भी हैं जो हमें कुछ Living और Non Living दोनों के अंदर देखने को मिलते हैं अगर मैं Living World की बात करूँ तो Living World is a full of amazing diversity यहां हमें बहुत ज्यादा diversity five हम हो सकते हैं और living organism को लेकर बहुत ज्यादा हम इनके habitat को भी divide कर सकते हैं या diverse कर सकते हैं और diversity का मतलब क्या होता है? diversity is like a विभाजन विभाजन करना in the living world के अंदर इस living world के अंदर इस तुझी सारी species हमें देखने को मिलती हैं इस पोरे world way living species तो किस तरह से हमने उनके habitat को या हमने उनको divide किया वाहे उनके habitat के बहाँ पे कहूं मैं या फिर उनके other characteristics के बहाँ पे तो diversity जो habitat की organism की वह भी बहुत vast है और मैं कह सकता हो कि वह भी बहुत amazing है तो एक सवाल यहां पर यह भी आता है कि what indeed is life? क्यों है मतलब life किस लिए है? तो जो living life है वह क्यों है? हम लोग क्यों बात करते हैं हम लोग क्यों बढ़ रहे हैं living world के बारे में question actually ask कि हम इसको solve कर सकते हैं किसी problem को कि जैसे एक बन सकता है मेरा कोई technical सवाल कि हम living or non living को यहां पर differentiate कर रहे हैं इसलिए हम लोग living की बात कर रहे हैं यहां पर living world की बात कर रहे हैं हम लोग इसके अंतर पढ़ते हैं आप लोग इसके अंतर पढ़ेंगे उसको छोटा सा मैं यहां पर define करना चाहरा हूं बताना चाहरा हूं आप पढ़ेंगे taxonomy क्या होता है यह taxonomy जो बहुत important word है इस chapter के अंतर most इस चीज़ एसी के उपर है तो यह एक big word है जैसे मैं बोलू इसको अधर मैं विभाजित करना चाहूं यह रिविजित करना चाहूं इसका तो वह घुदबता है जैसे मेरा taxes ठीक है और taxes का मतलब होता है arrangement arrangement करना और दूसरा नॉमी जो बना है मेरा वह बर्ट बना है मेरा यहां पर नॉमस से तो नॉमस का मतलब होता है law नॉमस ठीक है नॉमस का मतलब होता है law तो एक arrangement करना एक law एक simple form में arrangement करना किस चीज को वह कहलाता है हमारा taxonomy तो taxonomy की जब भी हम बात करते हैं तो it is exclusive for living taxonomy जो है और यह जो word था यह दिया था हमें केंडॉले जो taxonomy word था वो कहां से हमें मिला यह word मिला है हमें केंडॉले से केंडॉले कों थे साइंटिस्ट थे जिनोंने हमें यह APD-Candolic इनका जो हम लिख लेते हैं पर APD-Candolic इनोंने हमें यह word दिया taxonomy यह बात करें और father of plant और animal taxonomy के जब हम बात करें जो father है इसके plant and animal taxonomy जो father है father of plant and animal taxonomy तो वो है सरकार linear linear यह बात है चोटी सी आपको बताने के लिए यहां पर अगर मैं बोलू कि taxonomy क्या है तो किसी particular area में किसी living thing को study करना या किसी living being को study करना किसी particular area में हम उसको taxonomy के साथ जोड़ते हैं हम उसको क्याते हैं taxonomy किसी area में अगर हम किसी species की study कर रहे हैं किसी के बारे में living thing के बारे में हम लोग study करते हैं taxonomy क्या है हम इसको बार में और डेटेल में पढ़ेंगे taxonomy को आगे अभी हम इस नाम पर आते हैं वापिस तो मैं थोड़ा सा बताना चाला था कि हम लोग अभी को ज्यादा पढ़ेंगे systematic arrangement होता है सब चीज़ों का जब हुआ जो है तो डावर सिटी हम किसी भी चीज में कर सकते हैं अगर आप इस पर ध्यान दो तो क्या है डावर सिटी इन दा लेविंग तो इसका मतलब कि करेंगे मतलब क्या है कि डावर सिटी नौन लेविंग में भी possible है अगर हम living क्या अगर यहां पर हमने add कि that means कि जो डावर सिटी है वो लेविंग में भी possible है तो डावर सिटी को हम दो पार्ट में देख सकते हैं living living या ठीक है तो यह हम इसको इसको इसकु देख सकते है normal living और living को हम इसके अंदर देख सकते हैं so आप हम जो इसके देखेंगे हम देखेंगे इक defining property कि गया देख दर living के जो characteristic feature हो आपको कौन से देखने को मिलते है يعon तो what is living actually, right, what is living, what is living, living क्या है दोस्तों, learners, living क्या है, living के अंदर आपको क्या क्या देखने को मिलेगा, आप किसे कहेंगे, कि living है, too much confusing words जो है, वो use किये रहे है, ncid के अंदर भी, जैसे, अगर मा बात करो, कि भाई, कुछ words हैं, जैसे, मैं जैसे बोलू कि character, एक word मैने बोला, ठीक है, character मैंने बोला, एक word मैंने बोला, features, ठीक है, या एक word मैंने बोला, इसमें, defining property, तो यह देखो जाना, इन ती words को देखो ध्यान से, यह तीनों को अगर मैं देखो, these all are almost same, पर ncid ने confused कर दिया, तो character ऐसा, जो character ऐसा है, जिसमें कोई exception ना हो, यह without exception हम धून रहे हैं, no exception, उसको हम बोलते हैं, defining property, हम आप धून रहे हैं, इसमें एक word हम देखेंगे, कि एक living की defining property किसे कहते हैं, एक living being, जो character सिर्फ एक living के अंदर हो, मतलब जितने भी जो living being हैं, उन सब के अंदर हमें वो चीज़ दिखनी चाहिए, वो सब के अंदर होनी चाहिए, उसको हम बोलते हैं, defining property, या without exception, उसको हम बोलते हैं, without exception, जिसका कोई भी exception ना हो, यानि जितने भी आप हम living being हैं, आप हैं, मैं हूँ, जितने भी लोग हैं, वो हमें सम में लिखनी चाहिए, वो सारी चीज़ है, वो सम में होनी चाहिए, तब तो हम बोलते हैं, उसको defining property, तो defining property क्या है, या पे, ऐसा character which has no exception, उसको हम बोल रहे है defining property of life, या defining property हमारे, ठीक है, तो अब कौन-कौन से देखू, character, feature ही समझना वह, यह की चीज़ बता रहे हूं आपको, ठीक है, तो defining property का मतलब ऐसे भी आप है, without exception, तो characteristics कौन-कौन से होते हैं, living organism की, तो characteristics के बारे में हम लोग यहां पर बात कर रहे हैं, characteristics of living organism, ठीक है, तो कौन-कौन से characteristics हमें देखने को मिलेंगे, जैसे मैं कहूं, characteristics कौन-कौन से मेरे को देखने को मिलेंगे, जैसे, number one, growth, मुर्को देखने को मिलती है, अभी हम बताएंगे कि defining property कौन से है, growth हो गई, growth के बाद अगर मा बात करूं, तो reproduction, यह भी देखने को मिलता है, ह cellular organization, cellular organization, right, इसके अलाबा हमें क्या देखने को मिलता है, cellular organization के अलाबा, हम क्या देखने है, इसके अंदर, metabolism, लेकि कौन से हो गई, growth हो गया, reproduction हो गया, metabolism हो गया, cellular organization हो गया, इसके अलाबा, एक और जो होता है, वो होता है, consciousness, consciousness, right, तो यह जो है न, यह सारे, यह characteristics है, यह सारे क्या है, characteristics of living organism, but, इन में से हमें देखना है, कि कौन सा एक, defining property को show करता है, defining character को show करता है, defining feature को show करता है, तो यह हम खोजेगे, इस सो को सवाल को, मिलते हैं, हम लोग अपने next part में, वो बताने के लिए, कि आपको इसका defining property, actually कौन सी है, एक living banking, link, description में है, फटा हट से next part में, thank you. झाल प्र्केर